स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sama Academy में। आज हम बात कर रहे हैं आकलन 10 के बारे में। रेखाखंड, रेखा व किरण को रिक्त स्थानों में लिखना है, यानी रेखाखंड, रेखा और किरण को रिक्त स्थान में लिखना है। जैसे यानी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जो लाइन जा रही है इसको कहते हैं रेखाखंड, यानी एक बिंदु से शुरू होकर दूसरे बिंदु तक जा रही है तो इसको कहते हैं रेखाखंड। और एक बिंदु से शुरू होकर अनंत तक जा रही है तो इसको कहते हैं किरण, जैसे इसके निशान से ही आपको पता चल रहा होगा। फिर दूसरी यानी एक बिंदु से दूसरे बिंदु की ओर जा रही है तो ये रेखाखंड ही है। फिर दोनों बिंदुओं के यानी दोनों बिंदुओं की ओर जा रही है रेखा जिसका कोई अंत नहीं है, यानी दोनों की ओर बढ़ रही है तो इसको कहते हैं रेखा। यानी अब आपको समझ जाना चाहिए रेखा, रेखाखंड और किरण। यानी रेखाखंड का मतलब है जो एक बिंदु से शुरू होकर दूसरे बिंदु तक जा रही है उसको रेखाखंड कहते हैं, और एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक अनंत तक जाती है उसको रेखा कहते हैं, और एक बिंदु से शुरू होकर अनंत तक जाती है उसको किरण कहते हैं। नेक्स्ट है, दिए गए चतुर्भुजों की कोई एक माध्यिका खींचें। यानी आपके पास त्रिभुज दिया गया है तो इस त्रिभुज में हम एक माध्यिका खींचते हैं, जैसे पी क्यू आर दिया गया है तो आपको पी से यानी एक ऐसे लंब डालना है, यानी एक माध्यिका खींचनी है, यानी ओ नाम दे दिया तो माध्यिका होगी पी ओ, यानी ये माध्यिका होगी। उसके बाद में ए बी सी दिया गया है और इसमें तीन कोण दिए गए हैं, तो इसमें एक यानी सीधी लाइन डाल दी, यानी सी से यानी यहाँ डी की ओर एक लाइन डाल दी तो यहाँ माध्यिका होगी सी डी। तीसरा है, निम्नलिखित बीजीय व्यजकों के लिए कथन लिखें। तो अपने पास लिखा गया है जेड बटे दो, तो जेड बटे दो का मतलब है किसी संख्या का आधा करना। जैसे जेड का मान मान लीजिए कितना है, दस है, तो दस बटे दो कर दिया यानी कितना आ गया पाँच, तो दस का आधा कर दिया तो यहाँ पे लिखना है किसी संख्या का आधा करना। फिर है पी माइनस एक बटे दो, पी माइनस एक बटे दो का मतलब दी गई संख्या में से आधा घटाना। जैसे पी का मान मान लीजिए एक है और एक में से कितना माइनस करना है, एक बटे दो माइनस करना है, यानी आधा माइनस करना है, दी गई संख्या में से आधा घटाना। नेक्स्ट है x plus दो एक्स, किसी संख्या के दुगने में वही संख्या जोड़ना। जैसे x का मान मान लीजिए x का मान दो है, x का मान अपने दो माना, फिर दो, अब जो आगे दो एक्स है उसी में दो एक्स का यानी और जोड़ देंगे, वही संख्या समान और जोड़ देंगे, तो दो की x की जगह दो और लिख दिया, दो और दो कितने हो गए चार, चार और दो छः, यानी किसी संख्या के दुगने में वही संख्या जोड़ना। नेक्स्ट है, अगला प्रश्न अपने पास दिया गया है, दिए गए चतुर्भुज सॉरी त्रिभुजों के नाम कोणों के आधार पर लिखें, यानी कोणों के आधार पर इनके नाम लिखने हैं। जैसे ये कोण साठ डिग्री का है, ये भी साठ डिग्री का है, ये भी साठ, यानी जब तीनों कोण समान होते हैं तो उस त्रिभुज को समबाहु त्रिभुज कहते हैं। कौन सा त्रिभुज कहते हैं? समबाहु त्रिभुज।
नेक्स्ट है, एक कोण नब्बे डिग्री का है और दो कोण पैंतालीस पैंतालीस डिग्री के हैं। जब एक कोण नब्बे डिग्री का है तो उस त्रिभुज को समकोण कहते हैं। क्या कहेंगे? समकोण। नेक्स्ट है, एक कोण 120 डिग्री का है और दो कोण 30 30 डिग्री के हैं तो इसको कहेंगे अधिक कोण। यानी जब साठ सॉरी नब्बे से कम होता है यानी वो तो होता है न्यून कोण, नब्बे का जो होता है समकोण उसको समकोण कहते हैं, नब्बे से अधिक होता है उसको बोलते हैं अधिक कोण। अगला प्रश्न है, कॉलम ए का बी से मिलान करें। चार समकोण वाला समांतर चतुर्भुज, यानी चार समकोण जिसमें क्या हो, चार समकोण हो, उसको क्या कहते हैं? तो चार समकोण यानी चारों समकोण है तो उसको कहते हैं आयत। नेक्स्ट है, चार बराबर भुजाओं वाले समांतर चतुर्भुज, यानी जिसकी चारों भुजाएं क्या हो, बराबर हो, उसको कहते हैं सम चतुर्भुज। चार समकोण वाला सम चतुर्भुज यानी जिसके चार समकोण हो, कितने हो, चार समकोण हो, तो उसे कहते हैं वर्ग। यह है वर्ग, यह है आयत। और चार बराबर भुजाएं यानी जिसकी चार बराबर भुजाएं हो तो उसको कहते हैं समांतर चतुर्भुज। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को अवश्य दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। और बाकी के जो आप यानी इससे जो आकलन 10 से पीछे के आकलन 9 तक पूरे के पूरे यानी मैथ की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट प्ले लिस्ट में इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्ले लिस्ट का लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर आप आसानी से उनको देख सकते हैं। Thank you.